Sports bulletin. भारतीय गेंदबाज दबाव में अपनी उपयोगिता साबित करते हैं। लखनऊ से आशीष रे। जब बल्लेबाजी विफल हो जाती है, जैसा कि कभी-कभी सर्वश्रेष्ठ लाइनअप करते हैं, गेंदबाजों को परिस्थितियों को बचाने के लिए बुलाया जाता है। यह बिल्कुल वही है जो भारत के चमड़े के व्यापारियों ने इंग्लैंड को भेजते समय किया था, जिन्होंने भारत को दो सौ उनतीस बटा नौ तक सीमित करने के बाद उन्हें परेशान करने की उम्मीदों का मनोरंजन किया होगा, उन्हें 35 ओवरों के भीतर एक सौ उनतीस रनों पर ढेर कर दिया। इस प्रकार विश्व कप के 48 साल के इतिहास में दोनों देशों के बीच नौ मुकाबलों के दौरान दोनों टीमों ने अब तक चार-चार मैच जीते हैं, जबकि 2011 संस्करण में मुकाबला टाई पर समाप्त हुआ था। ईमानदारी से कहूं तो क्रिकेट को लखनऊ से जोड़ना मुश्किल है। सौजन्यता, खिले हुए बगीचे, शास्त्रीय संगीत और छंद और स्वादिष्ट अवधी व्यंजनों के इस शहर से खेल का कोई भी भारतीय महान व्यक्ति नहीं निकला है। One day world cup, Pakistan बुलबुला फूट गया। हालाँकि पाकिस्तान की गति बुरी तरह से पटरी से उतर गई जब टीम 14 अक्टूबर को अपने तीसरे मैच में भारत से भिड़ी। आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप में मेन इन ब्लू ने पाकिस्तान पर अपना दबदबा बनाए रखा और 19.3 ओवर शेष रहते कट्टर प्रतिद्वंद्वियों पर एक उल्लेखनीय जीत हासिल की। यह आठवीं बार था जब दोनों टीमें आईसीसी एकदिवसीय विश्व कप में आमने-सामने थी और भारतीय बल्लेबाजों ने पाकिस्तान के गेंदबाजों को कोई राहत नहीं दी, जो प्रशंसकों के लिए मुंह में पानी ला देने वाली भिड़ंत बन गई। आईसीसी वर्ल्ड कप के लिए भारत पहुंचने पर पाकिस्तान का हैदराबाद में जोरदार स्वागत किया गया। उनके खेलने की अप्रत्याशित शैली के कारण उन्हें शुरू में शीर्ष चार सेमीफाइनल दावेदारों में से एक माना जाता था। हालाँकि यह आशावाद एक बुलबुला साबित हुआ जो फूट गया क्योंकि उन्हें टूर्नामेंट के अपने तीसरे मैच में भारत के खिलाफ एक गंभीर झटका लगा। स्विस इंडोर्स ऑगरलियासिमे ने खिताबी मुकाबले में हुबर्ट हुरकाज को हराया। चोट से जूझ रहे 23 वर्षीय ऑगरलियासिमे का स्विट्जरलैंड में प्रभावशाली सप्ताह के दौरान आत्मविश्वास बढ़ा, जहां उन्होंने ट्रॉफी के रास्ते में केवल एक सेट गंवाया। एटीपी टूर की रिपोर्ट के अनुसार, कनाडाई अपने करियर के पहले आठ एटीपी टूर फाइनल हार गए, लेकिन अब उन्होंने अपने पिछले छह चैंपियनशिप मुकाबलों में से पाँच में जीत हासिल की है। उनकी जीत ने हुबर्ट हुरकाज की एटीपी फाइनल्स क्वालिफिकेशन उम्मीदों को भी झटका दिया।
दिलचस्प बात यह है कि मिलोस राओनिक के 2011 और 2012 में सैन जोस खिताब जीतने के बाद ऑगर-अलियासिमे एटीपी टूर खिताब का बचाव करने वाले पहले कनाडाई हैं। फिर मेडल की बौछार, पैरा में भी 100 के पार, अनुराग ठाकुर। इससे पहले भारत ने 2010 के खेल संस्करण में 14 पदक, 2014 में 33 और 2018 में बहत्तर पदक जीते थे। खेलों की शुरुआत के बाद से यह भारत का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है, जहां भारत समग्र पदक तालिका में पांचवें स्थान पर था। गौरतलब है कि भारत ने इस वर्ष अपना सबसे बड़ा दल भेजा था, जिसमें 303 एथलीट, एक सौ इक्यानवे पुरुष और 112 महिला शामिल थी। 111 पदकों में से महिला एथलीटों ने शानदार प्रदर्शन करते हुए अपने नाम 40 पदक किए, जो पदक तालिका का 36 परसेंट रहा। भारत के इस रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन से बेहद प्रसन्न केंद्रीय युवा और खेल मामलों के मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने कहा, यह प्रदर्शन हमारे एथलीटों की कड़ी मेहनत और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के नेतृत्व में खेलों में शानदार नीतियों का प्रतिफल है। बीएनटी की खास पेशकश।